तो आज हम बनाने वाले हैं मसालेदार चटपटा और टेस्टी भरवा करेले की रेसिपी, जिसे आप एक बार खाओगे तो आप बार बार खाना पसंद करोगे। इसे आप रोटी के साथ बिना सब्जी के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है। वीडियो को आप पूरा देखना। तो रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने आठ से दस करेले लिए, अच्छे से धो लिया है। भरवा करेले के लिए मसाला लेंगे एक टीस्पून मिर्ची, एक टीस्पून नमक, amchur powder और panch phoron, हल्दी और धनिया पाउडर। इन सभी को हम भरवा करेले के मसाले में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार प्याज काटे midium size के, और ये अदरक लिया है मैंने। अब तो सबसे पहले हम करेले को क्या करेंगे, छीलेंगे। इसके जो छिलके हैं ना, उसको छील लेंगे अच्छे से, थोड़ा चक्कू की सहायता से छीलेंगे। ये देखिए, इस तरीके से आपको छिलके रख लेना है, जो भी छिलके हैं इसके। और ज़्यादा गहराई से नहीं छिलना है इसको, हल्के हल्के बस छिलना है। और फिर इसको बीच से चीरा निकाल लगा के इसके जो बीज है उसको निकाल लेंगे। तो मैंने यहाँ पे बीज को निकाल लूँगा। ये देखिए, बहुत ही आसानी से निकल जाते हैं बीज। तो सभी बीज को हम निकाल के और चीरा इस तरीके से आपको खाली कर लेना है। तो इसमें salt लगा के इसके अंदर जो पानी होगा ना, कड़वापन, वो निकल जाएगा। थोड़ा सा हल्दी डाल लेंगे और उसको छिलके में भी हम नमक और हल्दी डाल के छोड़ देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए। इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। फिर अब हम क्या करेंगे, मसाला बनाएंगे भरवा करेले का। तो यहाँ पे मैं सरसों का तेल ले रहा हूँ। तो छिलके को हम निचोड़ लेंगे। ये देखिए कितना पानी निकल रहा है, कड़वा है बहुत। फिर इसमें हम panch phoron डालेंगे, अच्छे से चटकने देंगे, खुशबू आने तक। फिर इसमें करेले के जो छिलके हैं उसको डालेंगे और इसको थोड़ा भून लेंगे हल्का सा। फिर इसमें हम थोड़ा हींग डालेंगे और ये अदरक डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार। फिर इसमें प्याज डाल लेंगे, बारीक कटे हुए हैं ये, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको, प्याज को। तो प्याज अच्छे से भुन चुके हैं काफ़ी। उसमें हम क्या करेंगे, मसाले डाल लेंगे। ये amchur powder, नमक, मिर्ची, धनिया पाउडर, हल्दी, इन सभी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और इसमें हम थोड़ा सा गुड़ डाल लेंगे। गुड़ डालने से जो कड़वापन है वो बैलेंस हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। ये हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है, ठंडा कर लेंगे इसको। फिर ये करेले जो है उसका भी पानी निकाल लेंगे। अब हम इसको क्या करेंगे, steam लगाएंगे। तो मैं इसको steam लगा लूँगा। नीचे पानी रख रखा है मैंने, ये मोमोज़ का बर्तन है, आप कोई भी बर्तन हो, छन्नी वाला, जाली वाला, उस तरीके से आप steam कर लें दस पंद्रह मिनट के लिए। ये बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसको हम निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे एक प्लेट में। फिर इसमें जो हमने मसाला बना के रखा था करेले के अंदर डालेंगे और इसको अच्छे से इस तरीके से भर के इसमें धागे की सहायता से इसको लपेट लेंगे। ज़्यादा ज़ोर से आपको धागे को लपेटना नहीं है, हल्के हल्के हाथों से बस इसको गोल गोल घुमाना है। तो ये बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पे मैंने सभी करेले को धागे से बांध लिया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हम सरसों का तेल लेंगे, अच्छे से गर्म कर लेंगे। फिर इसमें एक एक करके करेले को डालेंगे और छः सात मिनट के लिए इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए, सभी करेले को आपको डाल लेना है जितने आपके करेले आ सकते हैं। तो मेरे यहाँ पे छः सात करेले तो आ गए आराम से। तो इसको पलट लेंगे बारी बारी, एक एक करके। आप चम्मच की सहायता से इसको पलट ले। तो काफ़ी अच्छा कलर आ चुका है इसमें करेले में और बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो हमारे जो करेले एकदम फ्राई हो चुके हैं। अब इसको हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे एक प्लेट पे। और दोस्तों, आप इसे एक बार बनाकर खाओगे ना तो आप बार बार खाना पसंद करोगे और बिल्कुल बहुत ही टेस्टी बनते हैं और कड़वापन तो बिल्कुल भी नहीं होता इसमें, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। तो मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय।